हेलो दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं moto G9 power के बारे में और इसका Comparison करने वाला हूं Poco M2 के साथ में। साथ में बताने वाला हूं आपको दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए, आपके हिसाब से कौन सा स्मार्टफोन यहां पर बेस्ट होने वाला है इन दोनों में से। तो अगर आपको बजट जो है यहाँ पर 10 से ग्यारह हज़ार रुपये तक का है तब आप इस वीडियो को जरूर देखें। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करें, वहां पर आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले आइए जानते हैं इन दोनों ही फोन्स के फीचर्स के बारे में। मोटो G9 की बात करें तो इसमें आपको 6.8 इंच का एक बड़ा आईपीएस डिस्प्ले यहाँ पर दिया गया है जो कि एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आता है। वहीं Poco M2 में आपको 6.5 इंच का आईपीएस डिस्प्ले यहाँ पर दिया गया है जो कि फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आता है। साथ ही यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोडक्शन मिल जाती है जो कि काफी अच्छी बात है। दोस्तों डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो वो जो है आपको Poco M2 में ज्यादा बेटर यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है आपको फुल एचडी प्लस डिस्प्ले आपको देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही जो प्रोटेक्शन है वो भी आपको यहाँ पर गोरिल्ला ग्लास 3 की मिल जाती है। लेकिन वहीं इसके अलावा अगर आप एक बड़ा डिस्प्ले चाहते हो जो कि मोटो G9 में आपको दिया गया है, जो कि 6.8 इंच का एक बड़ा डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। लेकिन एक बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपको एच डी प्लस रेजोल्यूशन देखने के लिए मिलता है, तो उतनी अच्छी क्वालिटी आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी। इसके अलावा बात करते हैं हम परफॉर्मेंस की, तो मोटो G9 power में आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर यहाँ पर दिया गया है जो कि 11 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। और वहीं Poco M2 में आपको MediaTek का Helio G80 processor दिया गया है जो कि 12 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। और वहीं आपको बता दें ये एक गेमिंग प्रोसेसर है। दोस्तों हम बात करें अगर परफॉर्मेंस की तो वो आपको थोड़ी सी बेटर देखने को मिलेगी G80 में। और इसके अलावा अगर आप गेमिंग का शौक रखते हो तो वो भी आप काफी अच्छे से यहाँ पर कर पाओगे। तो यानी अगर आप गेमिंग के शौकीन हो तो G80 आपको यहाँ पर काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे देगा। इसके अलावा बात करते हैं हम कैमरे की। Moto G9 Power में आपको रेक्टेंगुलर शेप में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का दिया गया है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया गया है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है। Poco M2 में आपको वर्टिकल शेप में क्वाड रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें प्राइमरी कैमरा 13 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है। दोस्तों बात करें हम कैमरा क्वालिटी की तो सीधी सी बात है, आपको जो कैमरा क्वालिटी है ये आपको जो है Moto G9 Power में ज्यादा बेटर देखने को मिलेगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया गया है। वहीं इसके अलावा बात करें फ्रंट कैमरे की तो Moto G9 Power में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है और Poco M2 में आपको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। दोस्तों अगर हम यहाँ पर ओवरऑल कैमरा क्वालिटी की बात करें तो वो आपको Moto G9 Power में ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी। इसके अलावा बात करते हैं बैटरी की। Moto G9 Power में आपको 6000 एम एच की एक बड़ी बैटरी दी गई है। साथ में आपको यहाँ पर 20 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात यहाँ पर हो जाती है। और वहीं Poco M2 की बात करें तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है और साथ में आपको यहाँ पर 18 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। लेकिन दोस्तों वहीं आपको बता दें कि जो बॉक्स में आपको चार्जर दिया जाता है ये केवल 10 वाट का दिया जाता है। अगर आप फास्ट चार्जिंग करना चाहते हैं तो केवल आपको यहाँ पर सपोर्ट दिया जाता है 18 वाट की चार्जिंग का। इसके लिए आपको अलग से चार्जर लेना होगा, जो कि यहाँ पर चार्जर की अगर प्राइस होती है तो ये मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से इसको परचेज कर सकते हो। मैक्सिमम यहाँ पर 499 के, अ, जो है समथिंग यहाँ पर चार्जर आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसके अलावा बात करें हम सिक्योरिटी फीचर्स की, तो आपको दोनों ही फ़ोन में फेस अनलॉक और रियर में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। अब बात करें ओएस की, तो moto G9 power में आपको स्टॉक एंड्रॉयड का एक्सपीरियंस मिलता है, जिसमें आपको out of the box Android 10 दिया गया है। वहीं Poco M2 में आपको Android 10 based MIUI 12 देखने को मिल जाती है। और इसके अलावा हम बात करते हैं दोनों ही फ़ोन्स के स्पेशल फीचर्स की, तो moto G9 power में आपको एनएफसी का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, यानी कि आप पेमेंट वगैरह जो है आसानी से यहाँ पर कर पाओगे। और वहीं Poco M2 में आपको IR Blaster देखने को मिल जाता है, जिसे भी दोस्तों IR Blaster के बारे में नहीं पता है, मैं इस, इस पर एक वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा IR Blaster क्या होता है, या फिर ऊपर आई बटन में वीडियो दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हो। फिलहाल दोस्तों बात करते हैं हम इसके प्राइस और इसके वेरिएंट की, तो moto G9 Power में आपको केवल एक ही वेरिएंट देखने के लिए मिलता है, जो कि फोर जी बी रैम और sixty four G B storage के साथ में आता है। इसकी जो प्राइस है ये ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। और वहीं अगर इसकी सेल की बात करें तो इसकी सेल जो है आज से शुरू हो गई है और वहीं आपको कई सारे ऑफर भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा बात करें हम Poco M2 की, तो इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें मैं बात करने वाला हूँ बेस वेरिएंट की। इसका जो बेस वेरिएंट है ये आता है सिक्स जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी storage. इसकी जो प्राइस है ये नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। और वहीं बाकी वेरिएंट्स की डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। दोस्तों फाइनली बात करते हैं अपने कंक्लूजन की, आपको इन दोनों में से कौन सा फोन लेना चाहिए, मेरे क्या Opinion है इन दोनों ही फोन्स के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम Opinion की यहाँ पर बात करते हैं तो प्राइस की तरफ हम एक बार नजर डालेंगे फिर से। दोस्तों अगर हम बात करें प्राइसिंग की, तो moto G9 Power जो है ये आपको फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी storage जो वेरिएंट है ये आता है आपका ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में। और वहीं दूसरी तरफ Poco M2 जो है सिक्स जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी storage ये आपका आता है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में। तो यानी दोस्तों अगर हम अगर वेरिएंट को ही केवल लेकर यहाँ पर देखें तो आपको दोस्तों छः जी बी रैम आपको Poco M2 में प्रोवाइड की जा रही है और काफ़ी अच्छी बात यहाँ पर हो जाती है दोस्तों, आपको दो हज़ार रुपये का डिफरेंस देखने के लिए मिल जाता है। और इसके अलावा अगर आप ऑफर वगैरह लगाते हो तो काफ़ी कम प्राइस में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसके अलावा हम बात करते हैं हम अगर परफॉर्मेंस की, तो वो भी आपको जो है Poco M2 में ज़्यादा बेटर देखने के मिलने वाली है। साथ ही अगर आप गेमिंग का शौक रखते हैं तब दोस्तों आप Poco M2 आपके लिए यहाँ पर बेस्ट होने वाला है। साथ ही यहाँ पर डिस्प्ले जो है वो भी आपको फुल एच डी प्लस वाला देखने के लिए मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी बात यहाँ पर हो जाती है। बस यहाँ पर एक बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, जिसको मैं आपको बता चुका हूँ पहले, फिर से बता देता हूँ आपको। यहाँ पर जो चार्जिंग, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो आपको 18 वाट को मिलता है, लेकिन इसके लिए आपको अलग से चार्जर लेना पड़ेगा। उसका लिंक फिलहाल मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसकी जो प्राइस रहेगी ये 499 के आसपास यहाँ पर रहने वाली है, तो आप बाई कर सकते हो। तो कुल मिला के अगर हम डील्स की बात करें यार, कौन सी बेस्ट डील है, कौन सा बेस्ट स्मार्टफोन है, तो यार दोनों ही मामलों में यहाँ पर Poco M2 जो है यहाँ पर हमारा विनर निकल के आता है। लेकिन वहीं अगर आप एक स्टॉक एंड्रॉयड का एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, एकदम क्लीन यूजर इंटरफेस चाहते हैं, तब आप जो है moto G9 power की तरफ जा सकते हैं। और साथ ही एक बड़ा डिस्प्ले आप लेना चाहते हैं तो आप जो है मोटो G9 की तरफ जा सकते हैं, नहीं तो Poco M2 एक बेस्ट ऑप्शन आपके पास हो जाता है। फिलहाल के लिए इसकी जो प्राइसिंग पहले हुआ करती थी ये दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये यानी कि ग्यारह हज़ार रुपये की प्राइस में आपको देखने को मिलता था, लेकिन अभी के लिए यहाँ पर जो है आपको जो है ये नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में मिल रहा है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है और बेस्ट डील बन जाती है। तो यार अगर आपको कोई भी फ़ोन लेना है तो आपके लिए Poco M2 एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा। फिलहाल के लिए दोस्तों ये थे मेरे दोनों ही फ़ोन्स के बारे में ओपिनियन। आप बताइए आप क्या सोचते हो इन दोनों ही फ़ोन्स के बारे में, आपके क्या Opinion है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ ही दोस्तों हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल को Subscribe कर सकते हो और आगे भी हमारी ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देखने को मिलने वाली हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, Jai Hind.